Prvchn. सत्संग प्रेमी माताओं, बहनों और भाइयों, मानव का एक नाम साधक है और साधक का अर्थ है हम सभी भाई बहनों को इसी वर्तमान में, इसी जीवन में सफलता मिलनी चाहिए। सफलता मिलने का अर्थ क्या है कि हम जन्मे हैं, अनेक प्रकार की इच्छाओं से आबद्ध होकर शरीर की सहायता से व्यक्त जगत का सुख लेंगे। इस इच्छा के रहने से शरीर धारण करके यहाँ आना पड़ा। सफलता का अर्थ क्या है? सब प्रकार की इच्छाओं से मुक्त होकर जन्म मरण की बाध्यता को तोड़ दें। सफलता का अर्थ है कि रस का जो मूल स्रोत है, जीवन का जो मूल स्रोत है, जो प्रेम रस है, उसे विमुख होकर अनेक प्रकार की अतृप्ति और नीरसता में बंधे हुए हम पैदा हुए हैं और उसी नीरसता से पीड़ित होकर संसार में जहाँ तहाँ घूमते भटकते फिरते हैं। कहाँ रस मिले, कहाँ तृप्ति मिले, ये जो अपनी दशा है, इसी दश, दशा को मिटा लेना इस जीवन की सफलता है। ये दशा कैसे मिटती है कि जीवन का जो मूल स्रोत है, रस का जो आनंद सागर है, उससे हम विमुख हो गए हैं, तो इस विमुखता का नाश कर लें और उस जीवन के अनंत स्रोत मधुर रस के अनंत सागर से अपने हृदय के भाव को जोड़ लें, तो प्रेम का भाव परमात्मा से जोड़ लेने से जन्म जन्म की निरसता का नाश हो जाता है और निरसता का नाश हो जाना ही मानव जीवन की सफलता है। जन्म मरण की बाध्यता खत्म हो जाए और निरसता का नाश हो जाए तो हम कहेंगे कि मानव जीवन सफल हो गया, जिसने सब प्रकार की इच्छाओं का नाश कर दिया, सब प्रकार की अतृप्ति का अंत कर दिया, वे स्वयं अपने आप में परम स्वाधीन हो जाते हैं। किसी प्रकार की पराधीनता उनके जीवन में शेष नहीं रहती है। एक संत एक बार बातचीत कर रहे थे तो कह रहे थे कि देखो भाई, किसी व्यक्ति को पकड़ करके बांध दो तो जो बंधुआ हो जाता है वह एक ही जगह पर बन जाता है, फिक्स्ड हो जाता है। किसी खंबे से पकड़कर बांध दो, किसी चीज़ से पकड़कर आदमी को बांध दो तो बाहर का जो बंधन है वह आदमी के चलते फिरने से रोक देता है। आदमी जहाँ बंधा है वहीं खड़ा रह जाएगा, लेकिन विविध प्रकार की इच्छाओं से बंधा हुआ व्यक्ति जो है वह तो बहुत दौड़ता है। तो कहने के लिए हम बद्ध हैं, किससे बद्ध हैं? अपनी ही अतृप्त वासनाओं से बद्ध हो गए, अपनी ही कामनाओं से बद्ध हो गए। और बद्ध होने का परिणाम क्या है कि हम अत्यंत गतिशील हो गए हैं। अभी यहाँ कभी वहाँ, कभी किससे मिलें, कहाँ जाएं, क्या करें, कैसे करें। और एक बात मन की पूरी हुई तो दस बात उसकी जगह पर पैदा हो गई। श्री महाराज जी कहते हैं कि देखो भैया, विचार करो, तुम रहे जहाँ के तहाँ मुझे ऐसा रहन सहन चाहिए, मुझे ऐसे संगी साथी चाहिए, मुझे ऐसी संतान चाहिए, मुझे ऐसा मकान चाहिए, मुझे ऐसा पद चाहिए। तदर्थ बहुत दौड़ रहे थे, बहुत दौड़ लगा कर बड़ी शक्ति खर्च करके अगर कुछ पाया तो पाने के बाद स्थिरता नहीं है। जितना पाया उससे अधिक पाने की कामना पैदा हो गई तो दौड़ दौड़ बनी रह गई। तुम्हारी मूल्य कुछ बढ़ा नहीं। कभी कभी हिसाब बता तो कहते हैं पिछहत्तर सौ लिखो चाहे तीन बटा चार लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तीन बटा चार को पिछहत्तर बटा सौ लिखो तब भी मूल्य कुछ बढ़ता नहीं। हाँ, संख्या ज़रूर बड़ी दिखाई देने लग जाती है। यही हालत हुई हमारी। जन्मे थे तो अनेक प्रकार की इच्छाओं में आबद्ध थे। ऐसे में दावे के साथ इसलिए कहती हूँ कि प्रकृति के विधान को मैं मानती हूँ। आप भी विचार करोगे तो मानना ही पड़ेगा। अगर इच्छाएं शेष न रही होती तो जन्म लेने की बाध्यता खत्म हो गई होती। शरीर धारण करना पड़ा है तो इसी से ये प्रमाणित होता है कि वासनाएं शेष रह गई थी, उनसे बुद्ध होकर हम जन्मे। और अब देखिए कि जीवन का एक बहुत बड़ा भाग हम लोगों ने बिता दिया, कुछ इच्छाओं की पूर्ति में, कुछ उनका सुख भोगने में, कुछ इच्छाओं की अपूर्ति की शोक और दुख भोगने में बहुत बड़ा समय निकल गया। इतना समय मैंने धरती पर रहकर निकाला, स्थान लिया, आकाश में अवकाश लिया, प्रकृति से सब शक्तियाँ ली, ये सब लेकर के हमने यहाँ समय बिताया। उसके परिणाम से अपने में कोई विशेषता आ गई क्या? ऐसा सोच कर देखिए तो मालूम होगा कि जिन मनुष्य ने साधना के लिए मिला है जीवन, ऐसा कहकर स्वीकार किया और उस स्वीकृति के फलस्वरूप इच्छाओं वासनाओं का त्याग किया, उन्होंने तो जीवन का फल पा लिया। और जिनकी दृष्टि इस बात पर नहीं गई उनका क्या हाल है? उनका हाल ऐसा है कि जब जन्मे थे उस समय जितनी शक्ति जितनी चेतना उनमें थी, इच्छा पूर्ति के फेरे में पड़ करके उनकी शक्तियाँ और थोड़ी शीतल हो गई, शक्तिहीनता आ गई और इच्छाओं की वृद्धि हो गई। हरे हरे जय श्री कृष्णा। सब्सक्राइबर फिर ये नित्यांत उसके पुण्यात्माओं।